जय हिंद, एक बार फिर से आप सभी का दिल खोल कर हार्दिक स्वागत है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 ASSISTANT OPERATOR या फिर HEAD OPERATOR की अगर आप तैयारी करते हैं तो आपके लिए क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे भाई, इस क्लास में हम यूपी कांस्टेबल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं और ये हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का सेट नंबर आठ है। मैं आपको बता दूँ कि आपकी कल क्लास नहीं हुई थी जीके की, कारण क्या है समझते हैं। आप गाइस क्लास को ना तो लाइक करते हो और ना ही सपोर्ट करते हो। अगर आप फिर से वही कार्य करने लगोगे क्लास बंद हो जाएगी मेरे भाई। देखो मैं आपको बता दूँ, समय नहीं है, सभी जानते हैं, गवर्नमेंट सर्विस है, कारण है, और फिर भी मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ। अगर आपको लगता है कि डेली आपको क्लासेस चाहिए तो आपको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। वीडियो के नीचे आज अभी इसी वक्त कमेंट में ये बता दो कि क्या आप हमारा सपोर्ट करना चाहते हो या नहीं। ये सीधी सीधी बात साफ साफ बता दो कि क्या आप हमारा सपोर्ट करना चाहते हो या फिर नहीं, ये कमेंट में करके बता दो बस, ठीक है। अपनी राय जो भी हाँ नहीं कुछ भी बताओ मेरे भाई, बस कमेंट में ये ज़रूर बताना। अगर नहीं तो भी आपकी बात मैं मान लूँगा, हाँ तो भी मैं आपकी बात मान लूँगा। अगर नहीं तो क्लास फिर दोबारा नहीं, और हाँ तो क्लास और जी जान लगाकर और भी क्लास हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस बेहतरीन क्लास को। ये हमारा सेट नंबर आठ है मेरे भाई, ठीक है। इसके पहले हमने सात तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा तो चैनल आपका है, जाकर के आप चेक कर सकते हैं। मेहनत इतनी करो कि अपनी सपनों की दुनिया को हकीकत कर सको। मेरे भाई ये बात जो लिखी गई है ना, ये समझने लायक है। कहने का मतलब क्या है समझ जाओ। मतलब ये है मेरे भाई कि अगर आपको अपने सपने को पूरा करना है तो आपको अपनी नींदें को अधूरा करना पड़ेगा। इसीलिए मेरे भाई कहते हैं ना कि सपने पूरे उन्हीं के होते हैं जिनकी नींदें अधूरी होती हैं। तो मेहनत इतनी करो कि अपने सपनों की दुनिया को हकीकत कर सको मेरे भाई, और ये हकीकत में बदल जाए, ठीक है। जो गाइस आज आपको ताना दे रहे हैं ना, जो आज गालियाँ दे रहे हैं, वही गालियाँ आने वाले दिनों में तालियों में बदल जाए मेरे भाई। और ये मैं कहा जाए तो उम्मीद नहीं बल्कि मुझे पूरा विश्वास है आप पर कि अगर आप पूरी ताकत लगा करके पढ़ाई कर रहे हैं, अगर आपके दिल के अंदर एक वर्दी पाने की आग जल रही है, अगर आप उसे ऊर्जा ईंधन दे रहे हैं, तो निश्चित है एक सीट आपकी कंफर्म हो जाएगी, सिलेक्शन तो आपका होकर ही रहेगा। तो चलिए मेरे भाई, इसी जोश उम्मीद के साथ हम बढ़ते हैं क्लास की तरफ। Uttar Pradesh police constable solve paper 2013 आज हम सॉल्व करेंगे। और मैं आपको बता दूँ कि जो 2013 में आपका क्वेश्चन आता था मेरे भाई, 2013 का क्वेश्चन पेपर अगर आप देखेंगे तो इसमें हिंदी के बहुत ही कम क्वेश्चन आते थे, बीच-बीच में शामिल किए जाते थे। और मेरे भाई बहुत ही क्वेश्चंस आपके कंप्लीट किए जाते थे जीके से। तो आज जीके ही आपका है जो मैंने 2013 सेट नंबर सात में भी कंप्लीट किया, उसमें आपके चालीस तक कंप्लीट किए थे। और इसमें गाइस हम आपका आगे से बढ़ाएंगे क्वेश्चन, ठीक है, देख लेते हैं इकतालीस से ही है, हाँ तो चालीस तक मैंने कंप्लीट किया था और आज इकतालीस से आपका क्वेश्चन है, क्योंकि गाइस 2013 का जो आपका गाइस पेपर हुआ था वो इसी प्रकार क्वेश्चन पेपर आपका बना हुआ था। आप कहीं भी जाकर के चेक कर लेना अगर आपको विश्वास नहीं है तो। फिलहाल क्वेश्चन की तरफ हम आपके सामने ही बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपके सामने कि सांची स्तूप का निर्माण किसने कराया, या क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। मैं इसका प्रैक्टिस सेट पूरा आपको एक साथ दे दूंगा टेलीग्राम पर जाकर के आप इसको सॉल्व कर लेना, ठीक है। सांची की का स्तूप का निर्माण किसने करवाया? मेरे भैया सांची का स्तूप आपसे कहा गया है कहाँ पर? यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। सांची का स्तूप कहाँ पर है? तो यह है आपका मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है मेरे भाई। और इसका निर्माण किसने करवाया? तो यह करवाया था अशोक ने। यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अशोक किस वंश से संबंधित है? तो यह मौर्य वंश से संबंधित है। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। सुविख्यात सूर्य मंदिर किस स्थान पर निर्मित है? यह क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। फटाफट आंसर दीजिए, करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? जो मेरे भाई सूर्य मंदिर है ये सूर्य देवता को समर्पित है, है कहाँ पर? तो यह कोणार्क में है। यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसका गाइस एक्सप्लेन देख लो, इंपॉर्टेंट है। देखो जो गाइस सूर्य मंदिर है ना, इसका अगर कहा जाए मेरे भाई तो निर्माण जो है यह गंग वंश के राजा नरसिंह देव ने करवाया, ठीक है। और जो गाइस ये है, ये सूर्य मंदिर जो है यह इस जो है गाइस ये लाल रंग और बलुआ पत्थर तथा काले ग्रेनाइट पत्थरों से इसका निर्माण किया गया है। आ, भारत में वर्तमान के जो गाइस राष्ट्रपति हैं, ये देखो गाइस ये क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर 2013 का है तो इससे हम स्किप कर रहे हैं, ठीक है। ये 2013 का है मेरे भाई, प्रश्नकाल 2013 के दौरान यहाँ पर लिख भी दिया गया था, तो मैंने भूल कर गाइस इसे कर लिया है, मुझे स्किप करना चाहिए, चलिए इसे स्किप कर रहे हैं। अगला आपके सामने कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। अब देखो भैया ये भी आपका वही क्वेश्चन है, ये भी आपका 2013 के मॉडल है, तो इसे भी हम स्किप कर रहे हैं। अगला आपके सामने कि नीना दुलारी जो है ये चर्चा में क्यों रही, अब ये आपका इंपॉर्टेंट है। देखो मैं आपको यहाँ पर बता दूं मेरे भाई कि जो ये क्वेश्चन है आपका, ये जो मेरे भाई मैंने आपको दो क्वेश्चन स्किप करवाए हैं, ये 2013 का आपका क्वेश्चन पेपर है। तो 2013 के हिसाब से गाइस वो क्वेश्चन पूछा गया था। हालांकि मैं जो गाइस 2013 का करंट अफेयर है वो स्किप कर रहा हूँ, लेकिन मैंने इसे ध्यान नहीं दिया, तो इतना गाइस आप मुझे क्षमा कर देना। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि मैं एक दिन कोशिश करूंगा आपका पूरा का पूरा गाइस मैं आपका करंट अफेयर क्लास ले लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा मिस अमेरिका का ताज मिलने के कारण गाइस जो नीना दाव रावुलरी हैं, ये चर्चा में ही रही। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला आपके सामने मेरे भाई, ये भी 2013 का ही करंट अफेयर है, लेकिन इंपॉर्टेंट था तो आपको देख लेना था। तेलंगाना जो है यह राज्य जो है किस राज्य के विघटन से बनने वाला है? मतलब तेलंगाना राज्य जो है मेरे भाई यह किस राज्य से बना हुआ है? सभी जानते होंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, परफेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं आंध्र प्रदेश, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, अगला आपके सामने मेरे भाई कि वन्य प्राणी सप्ताह जो है यह प्रतिवर्ष कब से कब तक मनाया जाता है? गाइस जो वन्य प्राणी सप्ताह है यह कब से कब तक मनाया जाता है? क्वेश्चन जितना कहा जाए उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना मेरे भाई इसका सही आंसर क्या हो सकता है, फटाफट आंसर दीजिए, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखो जो बीच में करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चंस थे आपके, मैंने उसे स्किप कर रखा है मेरे भाई, ठीक है, और मैं एक दिन करंट अफेयर की क्लास ले लूँगा, हालांकि एग्जाम डेट आ जाने दो, ऑफिशियल एग्जाम डेट, उसके बाद गाइस मैं आपका करंट अफेयर क्लास ले लूँगा। करंट अफेयर को लेकर के चिंता बिल्कुल ना कीजिए मेरे भाई, तीन चार मैराथन क्लास ले लेंगे छः छः सात आठ घंटे की, कवर हो जाएगा मेरे भैया, ठीक है, उसको लेकर के चिंता ना करो। देखो एक से लेकर के सात अक्टूबर, एक से लेकर के सात अक्टूबर के बीच के सप्ताह को वन्य प्राणी सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला आपके सामने मेरे भाई कि हाल ही में इस स्वतंत्रता दिवस के ठीक पहले कौन सी भारतीय पनडुब्बी नष्ट हो गई? देखो ये भी आपका गाइस 2013 के प्रश्नकाल के दौरान है, देख लो, हालांकि ये भी आपका उस समय का स्क्रीनशॉट है, लेकिन ये आपका इस प्रकार क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्वतंत्रता दिवस के ठीक पहले कौन सी भारतीय पनडुब्बी डूब गई थी? तो याद रखना मेरे भाई इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा I N S Sindhu Rakshak, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे भाई कि येन किसकी मुद्रा है? अब इसका आंसर आप सभी को बताना है, और कल हम कवर करेंगे मेरे भाई दो हज़ार नौ का प्रैक्टिस सेट, ठीक है। 2013 मैंने कंप्लीट कर लिया, हम कल 2009 का प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम कंप्लीट करेंगे कब का, उसके बाद देखते हैं बुक में कौन सा दिया है, उससे हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। मैं एक एक प्रैक्टिस सेट को कवर करते हुए चलूँगा, आप बिल्कुल चिंता न कीजिए। देखो भैया एन जो है यह किसकी मुद्रा है, सभी जानते होंगे, कहाँ की है, जापान की है। राजधानी कौन सी है, टोक्यो, यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ, पूरा आप देख लेना मेरे भाई। येन जो है ये जापान की मुद्रा है। अमेरिका में गाइस डॉलर चलता है। यूरो जो है मेरे भाई या विदेशी मुद्रा बाजार में तीसरी बड़ी कारोबारी मुद्रा यूरो, ठीक है, यूरो के बाद में है। और एक एन बराबर जो है मेरे भाई ये अपने भारत में कहा जाए तो एक एन बराबर होता है जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स भारतीय रुपए के बराबर है, यानी एक एन बराबर हमारे यहाँ का जीरो पॉइंट छाछठ पैसा, ठीक है। अगला है कि रॉबर्ट कैनिगल की पुस्तक द मैन ह्यू न इन्फिनिटी किसकी जीवनी है? इसका आंसर आप सभी को बताना है, इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर दीजिए। रॉबर्ट कैनिगल की पुस्तक the man who knew who knew infinity किसकी जीवन है, जीवनी है? इसका आंसर आप सभी को बताना है। थोड़ा दिमाग डिस्टर्ब है आज गाइस, हमारे पास टाइम नहीं है, किसी कारण से ड्यूटी भी बहुत गड़बड़ समय लगा दी जाती है और क्या बताएं, चलो आंसर दो। रॉबर्ट कैनिगल की पुस्तक the man who knew infinity किसकी जीवनी है? आपसे यह क्वेश्चन पूछा गया है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा श्रीनिवास रामानुजन की, यहाँ पर ना लिखा है, ठीक है, श्रीनिवास रामानुजन की करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर आप देख लो मेरे भाई, जो guys the man who knew infinity पुस्तक है, यह भारतीय गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जीवनी है। यह पुस्तक उन्नीस सौ इक्यावन में रॉबर्ट कैनिगल के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। और इस पुस्तक का जो गाइस प्रकाशन है यह वॉशिंगटन के आ, इसको वॉयर प्रेस के द्वारा प्रकाशित किया गया था, ठीक है। और यह पुस्तक जो है ये अंग्रेजी भाषा में लिखित है। मैंने इसको पूरा बता दिया, आप याद रखना। मैं पूरा प्रैक्टिस सेट आपको दे दूंगा, टेलीग्राम पर जाकर के देख लेना, ठीक है। अगला, भारत सरकार द्वारा भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के जरिए आरंभ की गई विशिष्ट पहचान संख्या आधार योजना जो है यह किसके लिए है? इसका आंसर आप सभी को बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई, फटाफट आंसर दीजिए, इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारत के प्रत्येक नागरिक के लिए। इसका जो सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई वह हो जाएगा भारत के प्रत्येक नागरिक के लिए। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। तो जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। जो अगला देखो गाइस, आधार तो आप जानते ही हैं, हर एक काम में प्रयुक्त किया जाता है, जो कि आम आदमी का अधिकार लिखा होता है ना, तो भारत के प्रत्येक नागरिक के लिए होगा ही। मधुशाला किसकी कृति है? देखो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो 2013 में आपका गाइस क्वेश्चन पेपर आया था यूपी पुलिस कांस्टेबल आरक्षी नागरिक का, उसमें गाइस हिंदी और इंग्लिश लगभग मिक्स करके दिए गए थे। एक दो क्वेश्चन आपका हिंदी भी शामिल कर लिया गया था, जो कि जीके के नाम पर था, ठीक है। तो यहाँ पर जीके ही आप मान लीजिए, मधुशाला किसकी कृति है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। इसका आंसर आप सभी को बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दीजिए हमारे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हरिवंश राय बच्चन। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आपका गाइस इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अगला है कि भारत के किस राज्य में वर्ष 2013 में बादल फटने से हजारों लोगों की मौत हो गई। अब ये 2013 का प्रश्न है, तो 2013 में हो गई थी बादल फटने से किसकी मृत्यु, और सभी ने देखा होगा मेरे भाई, इसका एक वीडियो भी वायरल है। आ, क्या नाम था मेरे भाई, अरे क्या नाम था पता नहीं, याद नहीं आ रहा है मेरे भाई, लेकिन इसका वीडियो भी था, मैंने भी देखा था, बहुत ही ज़्यादा गाइस खतरनाक दिख रहा था, ठीक है। तो किस वर्ष 2013 में किस राज्य के दो, दो हज़ार तेरह में बादल फटने से हज़ारों लोगों की मौत हो गई थी मेरे भाई? उत्तराखंड में, ठीक है। यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर आप देख लो, यह उत्तराखंड में होता गया जिससे हज़ारों लोगों की मौत हो गई थी, बहुत ही खतरनाक मंजर था। डॉक्टर बी आर अंबेडकर या फिर कहा जाए भीमराव अंबेडकर पुलिस अकादमी जो है यह उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है, आपसे यह क्वेश्चन पूछा गया है। फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन। और जो भी मित्र अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं वह लाइक ज़रूर कर देंगे मेरे भाई। अगर मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ, पूरी ताकत के साथ आपके लिए लगा हुआ हूँ, तो आप सभी की जिम्मेदारी है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पुलिस अकादमी उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? यह है मेरे भाई उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में। यहाँ पर आप देख लो, ये गाइस मुरादाबाद शहर में है। यह अकादमी पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज के नाम से जानी जाती है। 6 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे में इसका नाम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पुलिस अकादमी रखा गया था, ठीक है। आपसे यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। मतलब ये गाइस जो है, यह जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पुलिस अकादमी है, इसको पहले पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज के नाम से जानते थे, लेकिन 6 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे में इसका नाम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर या बी आर अंबेडकर पुलिस अकादमी के नाम पर रखा गया था मेरे भाई। अगला आपके सामने कि भारत का राष्ट्र गान जनगण मन की रचना किसने की। देखो मैं आपको बता दूं कि आज हमारे गले में खराश है, मैं तेज़ नहीं बोल सकता हूं, तो आप एयरफोन यूज़ कर लेना मेरे भाई, ठीक है, जिन्हें आप लीड कहते हो, तो एयरफोन या लीड यूज़ कर लेना मेरे भाई, ठीक है, ताकि आपको आवाज़ हमारी या वॉइस हमारी स्पष्ट सुनाई दे। राष्ट्रगान जो है अपने यहाँ का जनगण मन, या फिर गाइस कहा जाए तो हमारे यहाँ का राष्ट्रगान किसने लिखा, तो वो लिखा था मेरे भाई रविन्द्रनाथ टैगोर ने, जो कि बांग्लादेश के राष्ट्रगान के भी रचयिता हैं। आमार सोनार बंगला, आमार सोनार बंगला भी उन्होंने ही लिखा है, आप सभी जानते हैं। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा मेरे भाई, वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि एग मार्क क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, जितना कहा जाए उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दीजिए, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। खाद्य वस्तुओं के लिए गुणवत्ता का आश्वासन मोहर जो है मेरे भाई, यह जो है ये एगमार्क का एक प्रतीक है। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक वीरता का पुरस्कार है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया, क्वेश्चन नंबर 63 है, इसका आंसर आप सभी को बताना है। कल हम 2009 का मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे मेरे भाई। और अगर आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, लगता है कि इस बार आप सभी का सिलेक्शन हो जाएगा, आपकी एक सीट कंफर्म है, तो जो भी प्यारे भाई बहन अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं, मैं एक बार क्लास को दिल की गहराई से लाइक ज़रूर कर देंगे। जो भी मित्र क्लास को लाइक नहीं किए मैं लाइक ज़रूर कर देंगे। आपकी जिम्मेदारी, आप सभी का ये फ़र्ज़ बनता है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो।
मेरे भाई यहाँ पर परमवीर चक्र जो है या वीरता का पुरस्कार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इस पुरस्कार की स्थापना जो है मेरे भाई यह 26 जनवरी 1950 को की गई थी, ठीक है, जो कि भारतीय सेना या इंडियन आर्मी को दिया जाता है उनके शौर्य पराक्रम को दिखाने के लिए, ठीक है, या दिखाने के कारण, ठीक है। अगला है कि भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य इसमें कौन सा हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 64, फटाफट आंसर दीजिए, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर देंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन। भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य इसमें कौन सा हो जाएगा? आपका उत्तर प्रदेश। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला आपके सामने मेरे भाई यहाँ पर कि पुस्तक देवदास जो है इसके लेखक कौन है? क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट आंसर दीजिए, इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शरत चंद्र चट्टोपाध्याय। सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। तो जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। और ये जो गाइस जी ये इनका उपन्यास है कि इसका देवदास जो है ये बंगला के गाइस लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, बंगला के प्रसिद्ध जो उपन्यासकार हैं शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, उन्होंने लिखा। इसका प्रकाशन 30 जून 1917 को किया गया था, ठीक है, जो कि उपन्यास है। एड्स का विस्तृत रूप क्या है, आपसे यह क्वेश्चन पूछा गया है, फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? याद रखना मेरे भाई एड्स का जो फुल फॉर्म होता है यह हो जाएगा आपका यहाँ पर जो भी प्यारे भाई बहन बता रहे हैं acquired immuno deficiency syndrome, acquired immuno deficiency syndrome जो है मेरे भाई या एड्स का विस्तृत रूप या फुल फॉर्म हो जाएगा। यहाँ पर आप देख लो मेरे भाई, ये आपका इंपॉर्टेंट है। जो एड्स है मेरे भाई यह का विस्तृत रूप इसका एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम हो जाएगा। एड्स एक बीमारी है जो ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस द्वारा होती है, ठीक है, ह्यूमन के द्वारा यानी मनुष्य के द्वारा। इस रोग में मनुष्य की प्रतिरोधक क्षमता खत्म हो जाती है और एड्स पीड़ित मनुष्य में प्रतिरोधक क्षमता नष्ट होने हो जाने से गाइस अनेक रोग हो जाते हैं, इसीलिए एड्स जो है गाइस ये हो जाता है। और एड्स का विस्तृत रूप होता है वह होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना मेरे प्यारे भाई। अगला है कि भारतीय रिजर्व बैंक के नए गवर्नर कौन है? यहाँ पर गाइस पूरे के पूरे ऑप्शन गलत किए गए हैं, ठीक है। शक्तिकांत दास है मेरे भाई, याद रखना शक्तिकांत दास है, ये आपका पूरा गलत है मेरे भाई, ये आपका पुराना 2013 के दौरान यहाँ पर बता दिया गया, तब आपके रघुराम राजन राजन थे, ठीक है, तब से गाइस बहुत बदले गए। चलो अगला क्वेश्चन है कि गोदान जो है यह किसके द्वारा लिखी गई, इसका आंसर आप सभी को बताना है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई बहन, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा।
गोदान जो है मेरे प्यारे भाई या मुंशी प्रेमचंद्र के द्वारा लिखी गई, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई आज मैंने यहाँ पर 2013 के क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया। आपका यहाँ पर 2013 का जो गाइस जीके का क्वेश्चंस या जीके का पोर्शन था ये पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम अगला सेट आपका सॉल्व करेंगे, तो आप उसको देख लेना मेरे भाई, ठीक है। और यहाँ पर इतने ही क्वेश्चन थे तो इसीलिए गाइस मैं यहीं पर क्लास समाप्त कर दूंगा, जो कि आपकी अट्ठारह उन्नीस मिनट की क्लास बनी है। तो इतना ही गाइस आपके लिए काफ़ी है। अब हम अगले सेट में आपका क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे जो आपकी आपकी लंबी क्लास होगी। मेहनत अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, जो भी मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। इसके अलावा अगर आपने शेयर नहीं किया तो मित्र तक शेयर भी कर देना, ठीक है। तो आज की इस बेहतरीन लाजवाब क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं दूसरी नई क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब सरकारी नौकरी पाना हुआ और भी आसान, अब आपका सपना होगा अपना। जी हाँ, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब जैसे UP police constable, assistant operator, head operator या फिर रेडियो ऑपरेटर या यूपी लेखपाल या किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है। आप YouTube channel exam Guruji by Arvind sir के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को और भी परफेक्ट बना सकते हैं। इस चैनल के माध्यम से आपको free live classes, recorded classes और गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिला करेंगे। इसके अलावा सारी क्लासेस के पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स और बुक्स बिल्कुल फ्री में Telegram channel exam Guruji by Arvind sir पर मिलेगा। इसके लिए आप टेलीग्राम पर सर्च करें exam Guruji by Arvind sir और फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हर एक क्लास की पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स एवं बुक्स को बिल्कुल फ्री में पा सकते हैं। गाइस अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर सर्च करें अरविंद जायसवाल ट्रिपल जीरो और वहां पर भी मुझे डीएम कर सकते हैं। कोई भी समस्या है तो वहां पर भी आप मुझसे संपर्क करना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फेसबुक पेज को लाइक करना चाहते हैं तो exam Guruji by Arvind sir के नाम से फेसबुक पेज है, उसको भी आप लाइक एवं फॉलो कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे भाई बहन, आप जुड़े रहिए exam Guruji by Arvind sir के साथ, क्योंकि अब आपका सपना होगा अपना, एक सीट कंफर्म है, अब की बार सरकारी नौकरी तुम्हारे हाथों में होगी।